नमस्कार, पर्दाफाश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज बात करेंगे कंगाल बेहाल पाकिस्तान की। यूं तो हर देश के पास जा जाकर भीख मांग रहा है पाकिस्तान, लेकिन कहते हैं ना, रस्सी जल गई ऐठन नहीं गई। यही हाल है पाकिस्तान का। अभी भी पाकिस्तान को अक्ल नहीं आई है, अभी भी अपने गुनाहों से और गलतियों से पाकिस्तान कुछ सीखा नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में हिंदुओं पर अत्याचार जारी है। हिंदू औरतों और लड़कियों के साथ आज भी रेप हो रहे हैं, आज भी धर्मांतरण हो रहे हैं, आज भी मंदिरों को तोड़ा जा रहा है और ये सारा खेल पाकिस्तान में जारी है। लेकिन अब पाकिस्तान में बसे हिंदू समुदाय ने अब जुल्मों के खिलाफ आवाज उठाने की ठान ली है। यहाँ पर बसे हिंदू समुदाय ने एक रैली निकालने का फैसला किया। हिंदू समुदाय पाकिस्तान में सबसे बड़ा अल्पसंख्यक वर्ग है। ऑफिशियल रिकॉर्ड्स के मुताबिक 207 मिलियन मुसलमानों की आबादी वाले इस देश में 75 लाख हिंदू रहते हैं। तो आज पर्दाफाश करेंगे बेशर्मी की सारी हदें पार करने वाले पाकिस्तान की। तो चलिए शुरू करते हैं। पाकिस्तान के अल्पसंख्यक हिंदू समुदाय के सदस्य जबरन धर्मांतरण, अपहरण और नाबालिगों के विवाह की बढ़ती घटनाओं के विरोध में इस महीने के अंत में एक रैली करेंगे और यहां सिंध विधानसभा भवन के बाहर एकत्रित होंगे। सिंध प्रांत में कई हिंदू समुदाय के नेताओं की तरफ से आयोजित की जा रही रैली 30 मार्च को देश में अल्पसंख्यकों के अधिकारों के लिए काम करने वाले संगठन Pakistan Darawar Ittehad PDI के बैनर तले आयोजित की जाएगी। संगठन की तरफ से सोशल मीडिया पर जारी किए गए पोस्टरों में कहा गया कि ये रैली सिंध प्रांत में अपहरण, जबरन धर्मांतरण और नाबालिग लड़कियों की शादी और हिंदू समुदाय के लैंड पर जबरन कब्जा करने के विरोध में आयोजित की जा रही है। PDI के अध्यक्ष फकीर शवाकुची ने कहा कि हम हिंदू समुदाय से हजारों लोगों के रैली में भाग लेने की उम्मीद कर रहे हैं, क्योंकि सरकार ने हमारी महिलाओं और लड़कियों के अपहरण, जबरन धर्मांतरण और फर्जी विवाह पर आंखें मूंद ली हैं। उन्होंने कहा कि संगठन ने जागरूकता फैलाने के लिए पूरे प्रांत में रैलियां निकालनी शुरू कर दी हैं। अब अगर हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में लड़कियों के साथ क्या हो रहा है, धर्मांतरण हिंदू लड़कियों का कैसे कराया जा रहा है, बच्चियों के साथ आखिर क्या हो रहा है, तो आपकी रूह कांप जाएगी। पाकिस्तान में लड़कियां खासकर हिंदू और ईसाइयों के जबरन धर्म परिवर्तन के कई मामले सामने आए हैं। इसे लेकर पिछले एक दशक से दुनिया भर के ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट ने पाकिस्तान की निंदा की है। जबरन धर्म परिवर्तन कितने बड़े पैमाने पर हो रहा है, इसका सटीक डेटा उपलब्ध नहीं है, लेकिन लाहौर के सेंटर फॉर सोशल जस्टिस के मुताबिक उनके पास धर्म परिवर्तन और अल्पसंख्यक समुदाय की बच्चियों के साथ अपराध से जुड़े दो केसों की जानकारी है। ये आंकड़े हकीकत के आसपास भी नहीं है और ज्यादातर मामले सामने नहीं आते। यही नहीं, धर्म परिवर्तन करने के तरीकों से पाकिस्तान के वो हिंदू जो रखते हैं रोजा, ये साबित करना मुश्किल होता है। ये जबरदस्ती या गैर कानूनी तरीके से कराए गए हैं या रजामंदी से। अल्पसंख्यक समुदाय की ज्यादातर कम उम्र की लड़कियों को प्रलोभन देकर या जबरदस्ती धर्म परिवर्तन के लिए मजबूर किया जाता है। कम आय वाले परिवार से आने वाली अधिकांश लड़कियां इसका शिकार होती हैं और जब उन्हें अदालत में पेश किया जाता है तो वो आम तौर पर मुस्लिम मर्दों से घिरी होती है, इसलिए वो उनके खिलाफ बयान नहीं देती। अपने परिवार में वापस जाने का फैसला करने का मतलब है धर्म त्याग और पाकिस्तानी समाज में धर्म त्याग करने का मतलब अपनी जान को जोखिम में डालना है। रॉबर्ट डैनियल राष्ट्र अल्पसंख्यक गठबंधन के लिए काम करते हैं। वो विभिन्न ईसाई परिवारों की मदद कर रहे हैं जो अदालतों में अपनी लड़कियों के अनैतिक धर्मांतरण को लेकर लड़ाई लड़ रहे हैं। उनका कहना है कि पूरा सिस्टम ही अल्पसंख्यक लड़कियों के खिलाफ है। कानून में कई खामियां हैं जिसका फायदा उठाकर जबरन धर्म परिवर्तन कराया जाता है और अपराधी बच जाते हैं। अपहरणकर्ता के चंगुल के निकलने के बाद लड़की की कस्टडी को लेकर कानून कुछ नहीं कहता। हमारी लड़कियों को अक्सर शेल्टर होम में भेज दिया जाता है। जब कोई चोरी की गाड़ी पकड़ी जाती है तब भी उसके मालिक की तलाश की जाती है और उसे उसके सही मालिक को सौंप दिया जाता है। लेकिन ये कानून का सिस्टम ऐसा है कि बच्चियां जिन्हें जबरन इस्लाम कबूल करवाया जाता है उन्हें शेल्टर होम भेज दिया जाता है। ज्यादातर धर्म परिवर्तन धर्म के नाम पर अपराध को अंजाम देने के लिए दिया जाता है। इनका धर्म से कोई लेना देना नहीं है। अगर किसी इलाके में धर्म परिवर्तन होता है तो अपराधी लड़की को इस इलाके की सीमा के बाहर के किसी थाने में ले जाते हैं या उस लड़की को किसी दूसरे शहर या राज्य के कोर्ट में पेश करते हैं। इससे क्या समझ में आता है? अगर जन्म प्रमाण पत्र और शादी के सर्टिफिकेट के साथ छेड़छाड़ की जा रही है तो ये अपराध नहीं तो क्या है? हर धर्म और कानून पुरुषों और महिलाओं को अपनी मर्जी से शादी करने की इजाजत देता है। लोग किसी भी धर्म को अपना सकते हैं या छोड़ सकते हैं, इस पर कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर ऐसा किसी आपत्तिजनक स्थिति में दबाव में या उन लड़कियों के साथ जिसकी उम्र कम है हो रहा है तो ये अनैतिक है और इस पर सवाल उठने चाहिए। करीब करीब सारे धर्म परिवर्तन के मामले सिंध और पंजाब प्रांत से सामने आ रहे हैं। सिंध में ज्यादातर लड़कियां हिंदू परिवार की होती हैं और पंजाब में ईसाइयों के मामले ज्यादा हैं। सिंध के दूर दराज के इलाकों में धार्मिक संस्थाएं दावा करती हैं कि उन्होंने सैकड़ों हिंदू महिलाओं को इस्लाम कबूल करवाया है। इनमें से ज्यादातर लड़कियां भील, मेघवाल और कोहली जैसी छोटी जातियों से आती हैं। अल्पसंख्यकों के अधिकार के लिए काम करने वाले संगठन और हिंदू समुदाय का दावा है कि धर्म परिवर्तन जबरन किया जा रहा है या उन लड़कियों का किया जाता है तो मुस्लिम युवकों के साथ चली जाती है।
इन धार्मिक संस्थाओं के प्रमुखों पर कानूनी प्रक्रिया से छेड़छाड़ के आरोप लगते हैं। हालांकि ये धार्मिक संस्थाएं ऐसे आरोपों से इनकार करती आई हैं। सिंध प्रांत के देहरकी के भारचंडी दरगाह के पीर मियां अब्दुल खालिफ उन लड़कियों के धर्म परिवर्तन के आरोपों से इनकार करते हैं जो किसी मुस्लिम युवक के साथ भाग जाती है। वो कहते हैं कि हमारे धर्म में जबरदस्ती धर्म परिवर्तन की मनाही है। उनका दावा है कि वो सिर्फ उन लड़कियों का धर्म परिवर्तन करते हैं जो खुशी से इस्लाम कबूल करती हैं और ऐसा करना उनकी धार्मिक जिम्मेदारी है, उनका कोई निहित स्वार्थ नहीं है। मैं अल्लाह को खुश करने के लिए काम करता हूं। हम अपनी जेब से हजारों रुपए खर्च करते हैं। एक परिवार ने मुझे लाइव टीवी पर 9 करोड़ रुपए ऑफर किए एक लड़की के बदले जो इस्लाम कबूल करना चाहती थी। मैंने ये कहकर मना कर दिया कि कितने भी पैसे दे दो मैं नहीं लूंगा, हमारा धर्म बिकाऊ नहीं है। पहले भी सिंध विधानसभा ने धर्मांतरण के लिए न्यूनतम आयु पर कानून बनाने की कोशिश की थी, लेकिन इससे कट्टरपंथियों के कड़े विरोध का सामना करना पड़ा। 2016 में सर्वसम्मति से बिल पारित किया गया, लेकिन धार्मिक समूहों ने इसे गैर इस्लामिक बताते हुए धर्मांतरण की आयु सीमा पर आपत्ति जताई और राज्यपाल को विधेयक पर हस्ताक्षर करने से रोकने के लिए विधानसभा को घेरने की धमकी दी गई। यानी कि वहां पर बैठे पावरफुल लोग ही नहीं चाहते कि हिंदुओं को उनकी आस्था फॉलो करने का हक मिले। सच तो यह है कि मुस्लिमों से घिरे हिंदू बर्बरता का शिकार बन गए हैं। पाकिस्तान में हिंदुओं की हालत बद से बदतर होती जा रही है। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।